हाय दोस्तों, नमस्कार। आप सभी का यूट्यूब चैनल Education Guruji पर बहुत बहुत स्वागत है। आज से हम REET से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में जानेंगे। आज से हम एक नई सीरीज शुरू करेंगे और डेली एक वीडियो अपलोड करेंगे, वो भी अलग-अलग टॉपिक्स पर। तो दोस्तों, सबसे पहला सवाल यह है कि एजुकेशन शब्द की उत्पत्ति लैटिन भाषा के किस शब्द से हुई है? तो एजुकेशन शब्द की जो उत्पत्ति हुई है वो एडुकेटम शब्द से हुई है। दूसरा सवाल यह है कि स्कूल एंड सोसाइटी पुस्तक के लेखक कौन हैं? पेस्टालॉजी, जॉन ड्यूवी, फ्रोबेल या मोंटेसरी। तो स्कूल एंड सोसाइटी पुस्तक के लेखक जॉन ड्यूवी है। तीसरा सवाल, शिक्षा के वर्तमान स्वरूप के विकास का श्रेय जाता है। तो शिक्षा का जो वर्तमान स्वरूप है उसका श्रेय पेस्टालॉजी को जाता है। अवलोकन विधि का उपयोग मनोवैज्ञानिक करते हैं किस प्रकार में? तो इसका उत्तर होगा बच्चों के व्यवहार के आकलन में। अगला सवाल, शिक्षा के द्वारा बालक की जन्मजात शक्तियों को बाहर निकाला जाता है, ये कथन किसका है? तो ये कथन फ्रोबेल का है। कौन सा मनोवैज्ञानिक नहीं है? जो जॉन ड्यूवी थे वो मनोवैज्ञानिक नहीं थे। कौन सा क्षेत्र मनोविज्ञान के अंतर्गत नहीं आता है? तो राजनीतिक जो क्षेत्र है, जो राजनीतिक मनोविज्ञान है वो मनोविज्ञान के अंतर्गत नहीं आता है। मनोविज्ञान व्यवहार का शुद्ध विज्ञान है, ये कथन किसका है? तो ये कथन जेम्स वॉटसन ने दिया था। कौन सा क्षेत्र मनोविज्ञान के अंतर्गत नहीं आता? तो दोस्तों आर्थिक मनोविज्ञान जो क्षेत्र है वो मनोविज्ञान के अंतर्गत नहीं आता है। साइकोलॉजी शब्द की उत्पत्ति किस भाषा से हुई है? तो दोस्तों ग्रीक भाषा से इसकी उत्पत्ति हुई है। Psychology from the standpoint of behaviour ये रचना है वो किसकी है? तो ये रचना है वो जेम्स वॉटसन की है। ए डिक्शनरी ऑफ साइकोलॉजी ये रचना किसकी है? ये है जेम्स ड्रेवर की। फील्ड ऑफ साइकोलॉजी रचना किस मनोवैज्ञानिक की है? तो गिलफोर्ड की जो रचना है वो फील्ड ऑफ साइकोलॉजी है। मनोविज्ञान क्या है? तो इसका उत्तर है दोस्तों विधायिक विज्ञान है जो मनोविज्ञान है। आउटलाइन साइकोलॉजी रचना किसकी है? तो विलियम मैकडूगल की जो रचना है वो आउटलाइन ऑफ साइकोलॉजी है। आधुनिक शिक्षा का संबंध व्यक्ति व समाज दोनों के कल्याण से है, ये कथन किसने दिया था? दोस्तों ये कथन फ्रेडसन ने दिया था। मनोविज्ञान की सर्वोत्तम परिभाषा चेतना के वर्णन व व्याख्या के रूप में की जाती है, ये कथन किसका है? तो ये जेम्स का है।
मनोविज्ञान मानव व्यवहार का विज्ञान है, ये कथन दिया था पिल्सबरी ने। मनोविज्ञान के अनुसार शिक्षा का केंद्र है। दोस्तों मनोविज्ञान के अनुसार शिक्षा का केंद्र वो छात्र होता है। मनोविज्ञान के ज्ञान के प्रचलित होने के कारण ही शिक्षण विधियों में क्रांतिकारी परिवर्तन हुआ, ये कथन दिया था रेबर्न ने। दोस्तों आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया है। ऐसे ही और वीडियो के लिए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें कि आपको किस टाइप के जो क्वेश्चन पेपर हैं वो चाहिए। जय हिंद, जय भारत।